हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel. दोस्तों, D.El.Ed चतुर्थ सेमेस्टर में प्रैक्टिकल फाइल के क्रम में आज का हमारा विषय है शांति शिक्षा एवं सतत विकास। तो दोस्तों, यह फाइल का ऊपरी पृष्ठ है जिसमें उस महाविद्यालय या डाट का नाम रहेगा जहां से आप प्रशिक्षण ले रहे हैं, और फिर उसके नीचे चतुर्थ सेमेस्टर, फिर सत्र 2017-19, फिर प्रशिक्षु का नाम, अनुक्रमांक और विषय शांत शिक्षा एवं सतत विकास। और फिर ऊपरी पृष्ठ के बाद अगले पृष्ठ पे विषय सूची बनाई जाएगी। तो यहाँ देख लीजिए, विषय सूची में आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, विषय वस्तु और पृष्ठ संख्या। यहाँ देख लीजिए, विषय सूची नंबर एक है शांत शिक्षा के उद्देश्य, जो पृष्ठ संख्या एक पे है। दूसरा है शांत शिक्षा में अभिवृत्ति अभिवृत्ति। तीसरा है व्यक्तित्व के पांच बड़े गुण। चौथा है चरित्र का विकास। पांचवा है शिक्षक की रणनीतियाँ। छठा है हिंसा के प्रकार। सातवां है गांधी दर्शन और शांति। आठवां है तनाव के स्रोतों की पहचान। नवा लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांत। अब प्रत्येक विषय वस्तु का हम डिटेल लिखेंगे। तो यहाँ देखिए है शांत शिक्षा के उद्देश्य। नंबर एक, व्यक्तियों में विश्व शांति की अनिवार्यता एवं सहयोग की समझ का विकास करना। नंबर दो, घृणा, दुर्भावना, कलह, हिंसा आदि के दुष्प्रभावों से अवगत कराना। नंबर तीन, शांति के महत्व की समझ का विकास करना। नंबर चार, व्यक्ति के शांति की सहज प्रवृत्ति का विकास करना और उनके आचरण का अंग बनाना। नंबर पाँच, व्यक्ति को स्वयं अपने साथ, अन्य व्यक्तियों के साथ एवं पर्यावरण के साथ समरसता के व्यवहार के व्यवहार करना सिखाना। नंबर छः, शांति से संबंधित अभिवृत्तियों, मूल्यों, कौशलों एवं ज्ञान को प्रदान करना और वह उनके व्यवहार एवं आदत के समाविष्ट हो ऐसा उपाय करना। सातवां, व्यक्ति में आंतरिक शांति का विकास करना। नंबर आठ, व्यक्ति में वसुधैव कुटुंबकम के भाव की समझ का विकास करना। और दूसरा है देखिए, शांति शिक्षा में अभिवृत्ति। नंबर एक, आत्मसम्मान एवं दूसरे का सम्मान। व्यक्ति को अपने सम्मान के साथ ही दूसरे के सम्मान का भाव रखना चाहिए। नंबर दो, परस्पर विश्वास एवं सहयोग। व्यक्ति सभी कार्य स्वयं नहीं कर सकता, उसे इसके लिए दूसरों की सहायता लेनी होती है। अतः आवश्यक है कि वह दूसरे का सहयोग करने के लिए भी तत्पर रहे। तीसरा, मस्तिष्क का खुलापन। दूसरे के साथ व्यवहार में खुलेपन की अभिवृत्ति अति आवश्यक है। इसके अभाव में व्यक्ति सभी के साथ समता का व्यवहार नहीं कर पाता है। चौथा, सामाजिक दायित्व। सामाजिक दायित्व की अभिवृत्ति समाज को, व्यक्ति को समाज में अपना, अपनी भूमिका के प्रति तो जागरूक करती है, साथ ही वह भूमिका से संबंधित दायित्व के निभाने के लिए भी तत्पर रहती है।
तीसरा है विषय वस्तु व्यक्तित्व के पाँच बड़े गुण। नंबर एक, खुलापन। व्यक्तित्व के इस पहलू या विमा में कला के लिए सम्मान, जोखिम उठाने वाला, सामान्य से हटकर विचार वाला, उत्सुकता एवं अनुभवों को विविधता दिखाई पड़ती है। दूसरा, चैतन्यता। व्यक्तित्व की बीमा व्यवस्थित एवं विश्वसनीय होने की प्रवृत्ति बनाती है। ऐसे लोग प्रायः स्वयं अनुशासन का पालन करने वाले, ज़िम्मेदारी से काम करने वाले, परिश्रमशील, नियमित, योजनाबद्ध ढंग से कार्य करने वाले होते हैं। नंबर तीन, बहिर्मुखता। व्यक्तित्व का यह पक्ष ऊर्जा, सकारात्मक संवेग, सामाजिक दूसरों के साथ रहने में उत्प्रेरणा प्राप्त करने वाला, बातूनी, कर्मठ, चुस्त, उत्साह, दृढ़ता आदि की प्रवृत्ति बताता है। चौथा, सहमत जनता। व्यक्ति का यह पक्ष व्यक्ति के दूसरों के प्रति दया, करुणा, सहानुभूति तथा सहयोग न कि विरोधी एवं संकाल प्रवृत्ति बताता है। पांचवा, स्नायु विकृति। व्यक्तित्व का यह पक्ष अरुचिकर संवेगों जैसे डर, दुश्चिता, अवसाद व सुमेधता के अनुभव करने की प्रवृत्ति की ओर संकेत करता है। अगली विषय वस्तु चरित्र का विकास। नंबर एक, उदाहरण प्रस्तुत करना। चरित्र के विकास के लिए उदाहरण प्रस्तुत करना सर्वाधिक प्रभावकारी होता है। नंबर दो, सदाचार युक्त पर्यावरण। सदाचार युक्त पर्यावरण चरित्र के विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है। नंबर तीन, समझाना। बच्चों को उसके आने जाने में हुए गलत आचरण के विषय में जो प्यार व सहानुभूति के साथ समझाना आवश्यक होता है। नंबर चार, अस्थायी भावों का उपयोग। अस्थायी भाव किसी वस्तु, विचार या संप्रत्यय के चारों ओर केंद्रित संवेगात्मक प्रवृत्तियों का एक सुसंगठित क्रम होता है। नंबर पाँच, अनुभव की भूमिका। किसी काम, घटना या बात हो जाने के पश्चात उसके संबंध में होने वाले ज्ञान या बोध को अनुभव की संज्ञा दी जाती है। शिक्षक की रणनीतियाँ। नंबर एक, कक्षा का प्रबंध। नंबर दो, कक्षा नियमों की स्पष्टता और उनका पालन। नंबर तीन, नियमों का संशोधन। नंबर चार, कक्षा समुदाय का सदस्य। नंबर पाँच, कक्षा परिस्थिति पर कुछ नियंत्रण। नंबर छह, मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं की पूर्ति। सातवां, शिक्षण एवं शिक्षणेतर कार्यक्रम। नंबर आठ, अभिभावक का सहयोग। नंबर नौ, पुरस्कार। छठा प्रश्न है, छठा प्रश्न, छठा जो है हमारा शिक्षण विषय वस्तु है, हिंसा के प्रकार।
नंबर एक, मौखिक हिंसा। जब कोई व्यक्ति मुख से बोलकर किसी अन्य व्यक्ति को पीड़ा पहुंचाता है तो इसे मौखिक हिंसा कहते हैं। नंबर दो, मनोवैज्ञानिक हिंसा। हिंसा का यह रूप अधिक कपटपूर्ण है। इसमें व्यक्ति को अपने नियंत्रण में करने के लिए उसकी प्रतिष्ठा एवं उसके सम्मान पर आघात करके उसे क्षति पहुंचाने का कार्य किया जाता है। नंबर तीन, शारीरिक हिंसा। किसी प्राणी को शारीरिक क्षति पहुंचाना, शारीरिक कष्ट देना अथवा पीड़ा देना शारीरिक हिंसा कहलाता है। नंबर चार, ढांचागत हिंसा। जब किसी सामाजिक ढांचे अथवा सामाजिक संस्था द्वारा किसी व्यक्ति, समूह अथवा समुदाय के हितों की क्षति होती है तो उसे ढांचागत हिंसा की श्रेणी में रखा जाता है। नंबर पाँच, लोकप्रिय संस्कृति में अश्लीलता। लोकप्रिय संस्कृति का आशय भारतीय एवं पाश्चात्य दोनों ही संस्कृतियों से है, क्योंकि संप्रति भारत में भारतीय संस्कृति के साथ साथ पाश्चात्य संस्कृति भी लोकप्रिय हो चुकी है। नंबर सात, गांधी दर्शन और शांति। नंबर एक, सत्य। गांधी जी के अनुसार सत्य का तात्पर्य केवल सत्य भाषण करना नहीं, अपितु विचार, वाणी और कर्म से सत्य का पालन करने से है। नंबर दो, अहिंसा। महात्मा गांधी ने अपने जीवन में अहिंसा पर विशेष बल दिया। इनका वक्तव्य है कि अहिंसा ही धर्म है, वही जिंदगी का एक रास्ता है। नंबर तीन, संयमित आचरण। गांधी जी का विश्वास था कि शांति की स्थापना के लिए मनुष्य के आचरण का संयमित होना अत्यंत आवश्यक है। नंबर चार, क्षमाशीलता। गांधी जी ने क्षमा को वीरों का आभूषण माना है। उनका कथन है कि पाप से घृणा करो, पापी से नहीं। पांचवा, प्रेम। गांधी जी का संपूर्ण जीवन दर्शन प्रेम तत्व से ओतप्रोत है। उनका मानना था कि इतनी हिंसा के बाद भी यदि इस संसार का अस्तित्व है तो इसका कारण प्रेम तत्व ही है। छठा, संतोष। वर्तमान युग में मनुष्य ने अपनी आवश्यकताओं को असीमित कर लिया है। वह निरंतर किसी न किसी आवश्यकता की पूर्ति हेतु व्याकुल रहता है। नंबर सात, सत्याग्रह। सत्याग्रह गांधी दर्शन का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। इसका अर्थ सत्य के लिए किया गया आग्रह। आठवां देखिए, तनाव के स्रोतों की पहचान। नंबर एक, वातावरण संबंधी तनाव। हमारे आसपास के वातावरण में ऐसे अनेकों कारक होते हैं जिनके साथ हमें निरंतर सामंजस्य बैठाना पड़ता है, अन्यथा यह हमारे लिए तनावदायी हो जाते हैं। नंबर दो, सामाजिक तनाव। हमें बहुत से कार्य समाज के लिए करने होते हैं। जब हम इन कार्यों को करने में विफल होते हैं अथवा इनमें देरी होती है तो हमें प्रायः यह तनाव होता है कि मेरे विषय में समाज के लोगों की क्या धारणा होगी। नंबर तीन, शारीरिक तनाव। व्यक्ति के शरीर में किसी भी प्रकार की परेशानी उत्पन्न होने पर मानसिक तनाव का होना स्वाभाविक है। नंबर चार, विचार संबंधी तनाव। जीवन में ऐसी अनेकों परिस्थितियां आती हैं जिनमें तनाव हो सकता है। यह हमारे विचार करने के तरीके पर निर्भर करता है कि हम ऐसी परिस्थितियों के साथ किस प्रकार सामंजस्य स्थापित करते हैं।
देखिए, नवा विषय वस्तु है लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांत। नंबर एक, स्वतंत्रता। इसके अंतर्गत विचार, अभिव्यक्ति, उपासना, धार्मिक मान्यता आदि की व्यक्ति की स्वतंत्रता निहित है। नंबर दो, समानता। इससे तात्पर्य व्यक्ति को बिना मूल वंश, जाति, धर्म, लिंग आदि का भेदभाव की अवसर की समानता है। नंबर तीन, बंधुत्व। राष्ट्र की अखंडता को ध्यान में रखते हुए व्यक्ति की गरिमा एवं व्यक्तित्व की महत्ता का ध्यान तथा सबके बीच बंधुत्व या भ्रातृत्व की भावना का समुचित विकास। नंबर चार, न्याय। इससे तात्पर्य है कि नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय उपलब्ध कराना। नंबर पाँच, समाजवाद। लोकतंत्र का एक तत्व समाजवादी समाज की व्यवस्था है जिसमें किसी किसी से किसी आधार पर भेदभाव नहीं होता है और सभी को आवश्यकता एवं योग्यता के आधार पर अवसर उपलब्ध कराना अभीष्ट होता है। नंबर छह, पंच निरपेक्षता। नागरिकों को धर्म के मानने व आचरण की स्वतंत्रता के साथ राज्य का कोई विशेष धर्म नहीं होता। तो दोस्तों, इसी साथ प्रैक्टिकल फाइल समाप्त हो रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां सभी विषयों का प्रैक्टिकल फाइल आपको मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।